हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है अमित कुमार और मैं आपके लिए लेके आया हूँ नंबर सीरीज की आज सेकंड क्लास। जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था कि जो आपकी नंबर सीरीज है वो होती है दो टाइप की। एक होती है आपकी नंबर, <clears throat> एक होती है आपकी मिसिंग सीरीज और दूसरी आपकी होती है रॉन्ग सीरीज। प्रीवियस क्लास में हमने डिस्कस किया था मिसिंग सीरीज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। आज हम डिस्कस करने वाले हैं रॉन्ग सीरीज। रॉन्ग सीरीज में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्या-क्या लॉजिक लगाए जाते हैं, और सारा का सारा हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस प्यारे से सेशन को। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सीरीज आपको दे के रखी है five, twenty five, one twenty, six twenty five, three thousand one hundred and twenty five and fifteen thousand six hundred and twenty five की। आपने बताना है कि इसमें रॉन्ग कौन सा है, रॉन्ग नंबर बताना है इस सीरीज में कि रॉन्ग कौन सा है। चलिए देखते हैं। फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। उसी तरह सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करने पर सिक्स ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री वन टू फाइव आएगा, और थ्री वन टू फाइव को अगर फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास आएगा पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। उसी तरह सेम लॉजिक आपने यहाँ लगाना था। अगर हम पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसकी जगह आपके पास एक सौ पच्चीस आएगा, और एक सौ पच्चीस को अगर पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास आएगा छह सौ पच्चीस। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर एक सौ बीस गलत है, एक सौ बीस की जगह आपका एक सौ पच्चीस आना था, ठीक है। यहाँ पर एक सौ बीस आना था, ठीक है, यहाँ <clears throat> एक सौ पच्चीस नहीं एक सौ बीस होना चाहिए था, ठीक है। तो आपका सही ऑप-, आ, जो आपका ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number two. जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसका कौन सा ऑप्शन सही है गिवन चार ऑप्शन में से। फर्स्ट ऑप्शन आपका है एट, सेकंड है ट्वेंटी टू, थर्ड है थर्टी सिक्स एंड लास्ट है आपका ट्वेंटी फोर। तो सभी लोगों ने ट्राई करना है, वीडियो को पॉज करके और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं क्या लॉजिक लग रहा है इस क्वेश्चन में। देखो फोर में सेवन प्लस हो रहे हैं, फोर में सेवन प्लस हो गए इलेवन, इलेवन में सेवन प्लस करेंगे एटीन आएगा, उसी तरह 18 में यहाँ 6 प्लस हो रहे हैं, लेकिन होने चाहिए थे आपके 7। जब 18 में 7 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा 25, मतलब 24 यहाँ पर गलत है, 24 की जगह आपका 25 आना था, 24 की जगह आपका 25 आना था। ये यहाँ भी आप देख सकते हैं जो इसकी सेकंड सीरीज बन रही है, ठीक है, डबल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। जब 8 में 14 प्लस होंगे तो आपके पास आएगा 22, 22 में 14 प्लस होंगे तो आपके पास आएगा 36। सेम आगे जब 36 में 14 प्लस करेंगे तो 50 आएगा। इसका मतलब ये है कि 24 की जगह आपका 25 आना था, तो 24 यहाँ पर गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर गलत हो जाएगा। इसका सही आंसर आएगा आपका 24 की जगह 25 आना था, ठीक है। चलिए next question, question number third. Video को पॉज करने सब, करके सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है कि इसका आंसर क्या है। सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। जब 2 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, 2 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे 12 आएगा, 12 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा 72। क्या 72 को 6 से मल्टीप्लाई करने पर क्या 432 आ रहा है? देखिए जरा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू आ गए। फोर्टी टू, फोर्टी टू में 1 प्लस करेंगे तो आपके पास 432 आ गया, मतलब ये सीरीज तो आपकी सही है। चलो आगे चेक करते हैं। जब 6 से 4 को मल्टीप्लाई करेंगे 24 आ गया, 24 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे छः चौक चौबीस, मतलब यहाँ ये गलत है, 144 यहाँ पर गलत है, ठीक है, इसकी जगह आपका 144 आना था, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका option number C, option number C जो है वो गलत हो जाएगा, 142 की जगह 144 आना था, ठीक है। चलिए next question, question number 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 सभी लोगों ने ट्राई करना है और कमेंट में कमेंट करके बताना है कि इसका सही आंसर कौन सा है। चलिए देखते हैं क्या लॉजिक लग रहा था। देखिए 11 के बाद आपको 13 दे के रखा है, 15 है, 17 है, 19, 23, 29, 31 एंड 37। तो आपको गलत चूज करना है कि गलत नंबर इसमें से कौन सा है। तो यहाँ पर अगर आपने 15 को ढंग से देखा है तो ये आपका एक कंपोजिट नंबर है, ठीक है, ये आपका एक कंपोजिट नंबर है, इस वजह से इसका सही आंसर जो वो 15 यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए next question, question number five. Question number five आपके सामने ये रहा। सभी लोगों ने ट्राई करना है, बहुत इजी क्वेश्चन है। वीडियो को पॉज करके सबने ट्राई करना और बताना है इसका सही आंसर क्या है। ऑप्शन चार आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है five, सेकंड ऑप्शन forty two, third one seventy six और लास्ट इलेवन है। चलिए चेक करते हैं इसका सही आंसर क्या है। देखिए फर्स्ट टू डिजिट को प्लस करेंगे तो थर्ड डिजिट मिल रहा है इलेवन। उसी तरह फर्स्ट थ्री डिजिट को प्लस करेंगे, फर्स्ट थ्री डिजिट को प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा फोर्थ डिजिट। अब करना क्या है आपको कि पहले चार डिजिट को प्लस करना है। पहले चार डिजिट को प्लस करेंगे, जैसे five plus six plus eleven plus twenty two, तो आपके पास आएगा फोर्टी फोर निकल कर। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर फोर्टी टू गलत है, इसकी जगह फोर्टी फोर आना था, ठीक है, फोर्टी फोर आना था फोर्टी टू की जगह। तो आपका जो ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए next question, question number six. Question number six आपके सामने ये रहा। एक बात बता दूं कि ये डबल सीरीज पर है, जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। देखते हैं सबसे सबसे फास्ट किसका आंसर आता है। चलिए देखते हैं। देखिए जीरो के बाद टू आया है, मतलब कि प्लस के दो हो गए यहाँ पर। टू में टू प्लस करेंगे फोर आएगा, फोर में टू प्लस हुए एट आएगा और एट उसी तरह फोर में सॉरी टू प्लस करने पर सिक्स एंड सिक्स में टू प्लस करने पर आपके पास एट मिल रहा है। ये सीरीज आपकी बिल्कुल सही है, ठीक है। वन का डबल टू आ गया, टू का डबल यहाँ पर फोर हो रहा है, ठीक है, फोर का डबल एट हो रहा है, तो एट का डबल यहाँ सिक्सटीन आना था, मतलब टेन की जगह आपका सिक्सटीन आना था। इसका मतलब यहाँ पर टेन गलत है, टेन की जगह आपका सिक्सटीन आना है, ठीक है, यहाँ आपका सिक्सटीन आना था। सिक्सटीन इस क्वेश्चन का मतलब option number D, option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है। चलिए next question, question number seven आपके सामने ये रहा। जल्दी से सभी लोगों ने वीडियो को पॉज करके ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर सभी लोगों ने बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर कैसे निकलेगा, कौन सा होगा गिवन चार ऑप्शन में से। देखिए first two digit four plus five करेंगे तो नाइन आ गया आपके पास, यानी कि फर्स्ट टू डिजिट या नंबर को प्लस कर रहे हैं तो आपके पास थर्ड नंबर आ रहा है। उसी तरह सेकंड नंबर और थर्ड नंबर को प्लस करेंगे, नौ और पांच प्लस करेंगे चौदह आएगा, ठीक है। सेम लॉजिक आगे लगाना है, जब नाइन प्लस फोर्टीन करेंगे, ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री निकल कर आएगा, यानी कि ट्वेंटी टू गलत है, ट्वेंटी टू की जगह आपका ट्वेंटी थ्री आएगा।
जब 14 प्लस 23 करेंगे तो आपके पास निकल कर आएगा 37, मतलब हमारी सीरीज आगे जो वो बिल्कुल सही है। सेम 22 में 37 प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा, सॉरी 23 आएगा, क्योंकि यहाँ पर 23 निकल कर आ रहा है तो आपके पास आएगा निकल कर 60। इसका मतलब ये है कि 22 की जगह 23 आएगा, 22 गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का गलत हो जाएगा। चलिए next question, question number 8। Question number 8 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर आपका 8 ये रहा। जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। सही आंसर बताना है सभी लोगों ने, इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या रहेगा। देखिए 343 लिखा है, ठीक है, 343 आपका 7 का क्यूब हो गया, ठीक है। अब 7 का क्यूब, 7 लिखा है, मतलब ये 2 का क्यूब माइनस 1 है, 8 माइनस 1 लिख सकते हैं इसको। 126, 126 आपका 125, यानी कि 5 का क्यूब प्लस 1 हो रहा है ये, 5 का, सॉरी, 5 का क्यूब प्लस 1 है ये। 63, 63 को हम लिख सकते हैं 4 का क्यूब माइनस 1। 18 को हम लिख सकते, सॉरी, 28 को हम लिख सकते हैं 3 का क्यूब एंड प्लस 1। इसी तरह 215 को हम लिखेंगे 6 का क्यूब 216 और माइनस 1, ठीक है। यहाँ 81 ये गलत आया, 81 नहीं आएँगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपने इसको काट देना, 81 नहीं होगा क्वेश्चन में। क्वेश्चन आपका यहाँ से स्टार्ट होगा, क्वेश्चन आपका यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए पहले 6 का क्यूब, मतलब कोई ना कोई चीज क्यूब में से प्लस या माइनस हो रही है, सिर्फ इस वाले को छोड़कर, 343 को छोड़कर, क्योंकि 343 यहाँ पर 7 का क्यूब है, तो इस वजह से आपका 343 यानी कि लास्ट ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। लास्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए next question, question number 9। Question number 9 आपके सामने ये रहा। चलिए देखते हैं सीरीज में क्या दिया है। सीरीज आपकी है 1 5 5 9 7 11 11 15 12 17। ये आपको सीरीज देके रखी है।
देखिए ये भी डबल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन लग रहा है। देखिए वन के बाद फाइव आया यानी कि प्लस फोर हुआ, जब एक में चार प्लस करेंगे पांच आएगा, ठीक है। फाइव में टू प्लस किए तो सेवन आ गया, सेवन में दोबारा से चार प्लस होंगे इलेवन आएगा, इलेवन में इलेवन में यहां पर आपके टू प्लस होने चाहिए थे, मतलब कि ट्वेल्व की जगह आपका थर्टीन आना चाहिए था, ट्वेल्व की जगह आपका थर्टीन आना चाहिए था। सेम आप यहाँ चेक कर सकते हो, फाइव में फोर प्लस हुए हैं नाइन, नाइन में टू प्लस होंगे इलेवन आएगा, इलेवन में फोर प्लस होंगे फोर, फिफ्टीन आएगा और फिफ्टीन में टू प्लस होंगे तो आपके पास आएगा सेवनटीन। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ आपका ट्वेल्व गलत है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए next question, question number ten. Question number ten आपका ये रहा। जल्दी से वीडियो को पॉज करके सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि गिवन चार ऑप्शन में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जो इसका सही है। सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। चलिए देखते हैं। सीरीज आपको देख के रखी है two three four five six eight ten thirteen sixteen twenty two, ये सीरीज आपको देके रखी है। चलिए देखते हैं। देखिए टू के बाद फोर आया, मतलब प्लस टू हो गया इसमें। फोर के बाद सिक्स आया है, फोर के बाद सिक्स आया है, यानी कि प्लस टू हो रहा है दोबारा से। सिक्स के बाद यहाँ पर एट है, सिक्स के बाद सॉरी टेन आ रहा है, मतलब प्लस फोर होगा, फिर आगे आपका प्लस के सिक्स हो गए हैं। इसी तरह अगर आप यहाँ चेक करोगे प्लस टू हो रहे हैं, पाँच तीन में दो प्लस किए पांच आ गए, पांच में तीन प्लस हो गए, पांच में तीन प्लस हो गए, यानी कि आपका आठ आ गया। आठ में यहाँ पर पांच प्लस हो गए हैं, आठ में पांच प्लस हो गए तेरह आ गए, और तेरह में आपके नौ प्लस कर दिए इसने, ठीक है, तो आपके पास ट्वेंटी टू आ गए। तो ये सीरीज आपकी बन रही है यहाँ पर दो तीन पांच और नौ की। तो आप लोगों ने जल्दी से बताना है कि इसमें गलत जो है वो कौन सा है, गलत बताना है इसमें से कौन सा है।
अगर यहाँ चेक करोगे तीन के बाद पाँच आया, यानी कि दो प्लस हुए, फिर तीन प्लस हुए, फिर पाँच प्लस हुए, मतलब बोलने का कि फर्स्ट टू नंबर को प्लस कर रहे हैं तो अगला नंबर मिल रहा है। जैसे टू और थ्री को प्लस करेंगे फाइव आएगा, फिर इन दो नंबरों को प्लस करेंगे तीन और पाँच को तो आठ आएगा, लेकिन यहाँ पर नौ प्लस हो गए, मतलब कि ट्वेंटी टू यहाँ पर गलत है। ट्वेंटी टू की जगह आपका ट्वेंटी वन आना था, ट्वेंटी वन की जगह आपका, सॉरी ट्वेंटी टू की जगह आपका ट्वेंटी वन आएगा, ट्वेंटी वन आएगा। इसका मतलब ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर गलत हो जाएगा। क्वेश्चन में आपका ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा। चलिए next question, question number eleven, question number eleven आपका ये रहा। सीरीज आपको देख के रखी है four ten twenty two forty six ninety six one ninety three eighty two. ये सीरीज है, जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना इसमें से गलत क्या है, गलत बताना इसमें क्या है। चलिए देखते हैं सीरीज में क्या हो रहा है। देखिए फोर इंटू टू करेंगे प्लस टू कर दो, four into two eight, eight में टू प्लस करेंगे टेन आएगा, टेन इंटू टू करेंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू प्लस करेंगे ट्वेंटी टू आ गया। सीरीज अभी तक सही चली है हमारी। ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फोर, फोर्टी फोर में टू प्लस करेंगे तो फोर्टी सिक्स आएगा। फोर्टी सिक्स को जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी टू, नाइन्टी टू में टू प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा नाइन्टी फोर, यानी कि नाइन्टी सिक्स यहाँ पर गलत है, इसकी जगह आपका नाइन्टी फोर आएगा। सेम लॉजिक आगे लगाना है आपने। जब नाइन्टी फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे वन एटी एट आएगा, उसमें टू प्लस करेंगे वन नाइन्टी आएगा। सेम लॉजिक आगे लग रहा है, मल्टीप्लाई टू एंड प्लस टू, तो यहाँ पर नाइन्टी सिक्स गलत है, नाइन्टी सिक्स की जगह आपका नाइन्टी फोर आना था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए next question, question number twelve, question number twelve आपका ये रहा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपका ये रहा। सीरीज आपको देख के रखी है six fifteen thirty five seventy seven one sixty five two two one. सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है।
चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या आएगा। अगर यहाँ पर सिक्स इंटू टू करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व में थ्री प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा fifteen. Six into two plus three करेंगे तो फिफ्टीन आएगा। सेम लॉजिक आगे लगाना है आपने, फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू करने के और उसमें फाइव प्लस कर देंगे तो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी एंड सेवन प्लस करेंगे तो सेवेंटी सेवन आ गया। मल्टीप्लाई टू करेंगे हर बार में ही, ठीक है। जब सेवेंटी सेवन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा वन फिफ्टी फोर, और वन फिफ्टी फोर में जब अपने यहाँ अगर नाइन प्लस करते हैं आप, ठीक है, तो वन, वन सिक्सटी थ्री आएगा। लेकिन यहाँ आपने इलेवन प्लस करने हैं। देखिए कि रीजन क्या है, देखिए थ्री फाइव सेवन इलेवन ये आपके कौन से नंबर हो जाएँगे, ये आपके सारे के सारे प्राइम नंबर हो जाएँगे, ठीक है। यहाँ आपका कितना आएगा फिर वन सिक्सटी फाइव, यहाँ तक सीरीज आपकी सही है, इसका मतलब दो सौ इक्कीस यहाँ पर गलत हो जाएगा। जब स-, <clears throat> आपने क्या करना है फिर टू से मल्टीप्लाई करना है और थर्टीन प्लस कर देने हैं, ठीक है। तो जो मल्टीप्लाई करके आएगा वही इसका सही आंसर होगा। मतलब यहाँ बोलने का मतलब ये है कि ऑप्शन नंबर डी आपका गलत हो जाएगा यहाँ पर। चलिए next question, question number thirteen. Question number thirteen आपका ये रहा। जल्दी से सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके लिए आपके सामने गिवन है, जल्दी से ट्राई करना है सभी लोगों ने और बताना है इसका सही आंसर क्या है। ऑप्शन आपके सामने गिवन है। देखिए सीरीज आपको देख के रखी है one three ten twenty one sixty four one twenty nine three six three fifty six and seven seventy seven, ठीक है। तो जल्दी से सभी लोगों ने करना है इसको ट्राई और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या लॉजिक लग रहा है।
सबसे पहले गैप पर चेक कर लेते हैं कि गैप से क्वेश्चन बन रहा है कि नहीं बन रहा है। देखिए वन में टू प्लस किए तो आपके पास आ गया थ्री, ठीक है। अब थ्री में सेवन प्लस हो रहे हैं, थ्री में सेवन प्लस हो रहे हैं तो आपके पास आएगा टेन, टेन में यहाँ पर इलेवन प्लस हो गए तो आपके पास ट्वेंटी वन आ रहा है। ट्वेंटी वन में कितने प्लस हो रहे हैं तो आप बोलोगे यहाँ पर फोर्टी थ्री प्लस हो रहे हैं, तो गैप पर तो बनेगा नहीं क्वेश्चन, ठीक है। तो गैप पर यहाँ क्वेश्चन तो बन नहीं रहा है, लेकिन चेक कर लेते हैं आगे कितने का गैप बन रहा है आपका। ये आगे का गैप है आपका सिक्सटी वन का, सेम गैप आगे चेक कर लो, दो सौ इक्कीस का गैप बन रहा है। ये ये गैप आपके पास है चार सौ इक्कीस का, दो सौ इकतीस का गैप है, चार सौ इक्कीस का गैप है, तो गैप पर तो ये क्वेश्चन बनेगा नहीं, ठीक है। गैप पर ये क्वेश्चन आपका नहीं बनेगा। सभी लोगों ने देखना है एक बार इसका सही आंसर क्या है। ऑप्शन आपके सामने गिवन है। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर कैसे निकलेगा फिर, अगर गैप पर नहीं हो रहा तो। देखिए वन को अगर वन टू से मल्टीप्लाई करेंगे, वन इंटू टू करेंगे तो आपके पास आएगा टू एंड प्लस वन कर देंगे तो आपके पास आ गया थ्री, ठीक है। सेम लॉजिक आगे देख लो आप, जब थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा सिक्स, लेकिन आपको यहाँ टू से नहीं, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। पहले टू से फिर थ्री से, फिर वन प्लस करना है। जब थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, वन प्लस कर देंगे तो आपके पास आएगा टेन, ठीक है। सेम लॉजिक आगे लगाना है आपने। जब टेन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी में वन प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा ट्वेंटी वन। पहले टू से मल्टीप्लाई प्लस वन, थ्री से मल्टीप्लाई प्लस वन, फिर दोबारा से आपने टू से मल्टीप्लाई प्लस वन करना है। जब इक्कीस को आपने तीन से मल्टीप्लाई करना है तो आपके पास सिक्सटी थ्री आएगा, सिक्सटी थ्री में वन प्लस करेंगे तो सिक्सटी फोर निकल कर आ गया, ठीक है। अब सिक्सटी फोर को टू से मल्टीप्लाई करना है, वन टू एट आएगा, उसमें वन प्लस करना है तो आपके पास वन टू नाइन आएगा। इसका मतलब यहाँ पर एक सौ पच्चीस गलत है, एक सौ पच्चीस की जगह आपका वन टू नाइन आना था, ठीक है। इसने डायरेक्ट आंसर लिख दिया, यहाँ पर आपका एक सौ पच्चीस आएगा जो कि गलत होगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब चौंसठ को आपने मल्टीप्लाई करना है टू के साथ, चौंसठ को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा वन ट्वेंटी एट। नहीं, सीरीज आपकी सही थी, यहाँ पर आपका ना वन ट्वेंटी नाइन ही आएगा, ठीक है, सीरीज आपकी सही है, यहाँ पर वन ट्वेंटी नाइन ही आएगा। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर सीरीज आपकी सही है तो नेक्स्ट वाला गलत हो जाएगा, इसका मतलब ये, ठीक है, क्योंकि जब वन ट्वेंटी नाइन को आपने मल्टीप्लाई करना है थ्री के साथ एंड प्लस उसमें वन करना है, तो नौ तीस सत्ताईस एक अट्ठाईस, लास्ट जो यूनिट डिजिट है वो आपका एट आना था, सही है, आपका ऑप्शन नंबर डी ही गलत होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी नहीं, ऑप्शन नंबर डी गलत होगा, क्योंकि सीरीज मैंने वन ट्वेंटी नाइन की जगह वन ट्वेंटी फाइव कर दिया था, ठीक है। Next question, question number fourteen, question number fourteen आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सीरीज आपको दे के रखी है five, twenty seven, sixty one, one two two, two one three, three four zero and five zero nine. सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, गैप चेक कर लेना, इनका गैप कितने कितने का है। अगर ये गैप आपका है बाईस का, तो ये वाला कितने का होगा, ये गैप आपके पास आएगा थर्टी फोर का, ठीक है। आगे का गैप कितने का, ये आपका सिक्सटी वन का आएगा। सेम आगे चेक करना है आपने, नाइन्टी वन का गैप है और ये गैप आपके पास आएगा सेवन, एक सौ सत्ताईस का, और आगे आप चेक करोगे तो आपके पास आएगा वन फोर नाइन का, वन फोर नाइन या वन सॉरी वन सिक्स नाइन आएगा, ठीक है। सेम गैप आगे चेक करना है आपने दोबारा से। ये गैप आपके पास है ट्वेल्व का, इस गैप को चेक करोगे तो आपके पास आएगा ग्यारह में से चार माइनस सेवन आएगा एंड टू आएगा यहाँ पर, ट्वेंटी सेवन का गैप बन रहा है। इस गैप को चेक करोगे तो आपके पास आएगा ये जीरो एंड थ्री, थर्टी का गैप आएगा। सेम लॉजिक आपने आगे लगाना है, सत्ताईस नौ छत्तीस, छत्तीस का गैप है आपका ये, और ये गैप आपके पास आएगा टू एंड फोर, फोर्टी टू का गैप बन रहा है आगे। सेम आगे चेक करना है आपने, ये गैप आपके पास है फाइव वन फिफ्टीन का गैप बन रहा है। इस गैप की बात करेंगे तो ये गैप आपका थ्री का है, ये आपका सिक्स का गैप है और ये गैप आपका ट्वेल्व का है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सत्ताईस है ये गलत हो गया, क्योंकि तीन का गैप है, फिर छः का है, तीन का गैप है, फिर छः का गैप है, फिर आपका बारह का गैप है। सत्ताईस गलत है, सत्ताईस की जगह आपका चौबीस आना था, ठीक है। सत्ताईस की जगह आपका चौबीस आना था, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए इस क्वेश्चन का गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर गलत हो जाएगा। ये बहुत लंबा क्वेश्चन था, लेंथी क्वेश्चन था, इसमें ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही है। चलिए next question, question number fifteen. Question number fifteen आपका ये रहा। सीरीज आपको देख के रखी है four, six, ten, twelve, sixteen, fourteen, twenty two. जल्दी से आप लोगों ने ट्राई करना और बताना इसका सही आंसर क्या है। सही आंसर बताना है सभी लोगों ने, इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या आएगा। देखिए सीरीज में आपका फोर के बाद सिक्स आया, यानी कि plus two, then plus four हो रहे हैं, फिर प्लस टू हो रहे हैं सीरीज में, प्लस फोर, आगे माइनस टू हो गए, लेकिन होने चाहिए थे प्लस टू, ठीक है। तो फोर्टीन गलत है, फोर्टीन की जगह आपका एटीन आना था, फोर्टीन गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए next question, question number sixteen. Question number sixteen आपका ये रहा। सीरीज आपको देख के रखी है twenty nine, thirty seven, forty nine, sixty two, seventy seven, ninety four, one one three. तो सभी लोगों ने ट्राई करना और बताना इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर जल्दी से बताना है आप लोगों ने क्या है। चलिए इन दोनों के बीच का गैप लास्ट से कर रहा हूँ सीरीज कॉल में, ठीक है। 94 और 113 इसके बीच का अगर गैप चेक करोगे तो 19 का गैप है। 77 94 के बीच का गैप कितने का है, तो ये गैप आपका आएगा 17 का। 62 77 के बीच का गैप आपका 15 का है, ठीक है। ये गैप आएगा आपका 13 का। तो ये जो गैप है वो आपका सीरीज जिस हिसाब से चल रही है वो आपके सारे के सारे ओड नंबर है, तो ये गैप आपका होना चाहिए था 11 का, लेकिन ये गैप आपका 12 का है। It means यहाँ पर 37 गलत है, 37 की जगह आपका 38 आएगा, ताकि ये गैप आपका फिर 9 का हो जाता, फिर आपकी सीरीज सही होनी थी। 9 11 करके जो भी आपकी सीरीज बन रही है 13 15 17 19, ये आपकी सीरीज ओड नंबर की है, ठीक है। तो यहाँ पर 37 गलत है, 37 की जगह आपका 38 आना है, ठीक है।
चलिए next question, question number 17। Question number 17 आपका ये रहा। जल्दी से वीडियो को पॉज करके सभी ने ट्राई करना है, इसका आंसर बताना फिर क्या है। चलिए देखते हैं सीरीज में क्या है, इसका सही आंसर क्या आएगा। देखिए 68 के बाद 66 आ रहा है, यानी कि माइनस टू हो रहे हैं सीरीज में। 66 के बाद 62 है, मतलब माइनस फोर हो गए सीरीज में आगे। पहले टू माइनस फिर माइनस के फोर हो रहे हैं। देन 62 के बाद 56 है, मतलब माइनस सिक्स हुए हैं सीरीज में। पहले टू माइनस फोर फिर सिक्स, आगे देखोगे तो माइनस के 10 हो रहे हैं। उसके बाद सीरीज में माइनस के आपके 8 हो रहे हैं, फिर आपके सीरीज में माइनस के 12 हो गए। मतलब यहाँ पर आपका 46 गलत है, यहाँ पर आपके 48 आने थे सीरीज के हिसाब से। पहले 2 का गैप है, फिर 2 का, फिर आपका 2 का गैप होना चाहिए था, यहाँ पर 4 का गैप हो गया है, तो माइनस टेन नहीं, यहाँ पर माइनस एट आना था, माइनस एट आएगा इसकी जगह। तो यहाँ पर 46 की जगह आपका 48 आना था, ताकि सीरीज आपकी 48 अगर यहाँ पर आता आपका, तो आगे में सीरीज में आपके माइनस दस आते, फिर आपका माइनस बारह आता, ठीक है। तो 46 यहाँ पर गलत है, 46 की जगह आपका 48 आएगा, यानी कि आपका option number D, option number D इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। सीरीज आपको दे के रखी है, ये <clears throat> सीरीज आपकी है 50, 51, 47, 56, 42, 65 एंड 29। चलिए देखते हैं सीरीज में क्या हो रहा है। ये गैप आपका प्लस वन का है, ये आगे का गैप आपका माइनस फोर का हो गया, पहले प्लस वन फिर माइनस फोर। इस गैप की बात करेंगे तो ये गैप आपका प्लस नाइन का है, ये गैप आपका आठ और छः चौदह, यानी कि ये गैप आपका माइनस फोर्टीन हो गया, ठीक है। ये गैप, इस गैप की बात करेंगे तो ये गैप आपका 36 का है, ये गैप आपका आ गया 23 का, ठीक है। अगर 1 को हम लिख सकते हैं ना, 1 का स्क्वायर, इसको लिख लेंगे 2 का स्क्वायर, ये आ गया आपका 3 का स्क्वायर, देन आपका 4 का स्क्वायर आना था यहाँ पर, क्योंकि नेचुरल नंबर का स्क्वायर हो रहा है। पहले नेचुरल नंबर 1 जो है वो ऐड हुआ है, फिर माइनस, फिर प्लस एंड फिर माइनस। तो यहाँ पर 14 की जगह आपका 16 आना है, क्योंकि 4 का स्क्वायर करेंगे 16 आएगा। जब 56 में से आपने 16 माइनस करने हैं तो आपके पास 42 की जगह 40 आना है। मतलब यहाँ पर 42 गलत है, 42 की जगह आपका 40 आना था, यानी कि option number B, option number B यहाँ पर गलत हो जाएगा, यहाँ पर आपका 42 की जगह 40 आना था।
चलिए next question, question number 19। Question number 19 आपका ये रहा। सीरीज आपको देख के रखी है 93, 309, 434, 498, 521, 333। तो सभी लोगों ने वीडियो को एक बार फिर से पॉज करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, सभी लोगों ने ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। देखिए इसको भी ना आपने एक चीज देखी होगी, सीरीज एकदम से बढ़ रही है, ठीक है। तो यहाँ जो गैप है वो चेक कर लेना आपने। 3 में से 1 माइनस करेंगे 2 आएगा, 3 में से 2 माइनस करेंगे तो 1 आएगा, एंड 5 में से 5 माइनस करेंगे तो आपके पास 0 आएगा, ठीक है। तो ये आपके पास 12 का गैप है यहाँ पर। सेम आ, आगे चेक करना है आपने, ठीक है, और देखना है गैप कितने कितने का है। जब 93 309 से माइनस करने हैं, ठीक है, 309 में से 93 आपने माइनस करने हैं तो आपके पास आएगा ये 216, मतलब ये गैप आपका है 216 का। सेम आगे चेक करना है आपने, 434 में से 309 माइनस करने हैं, नौ और पाँच चौदह, मतलब 125 का गैप है ये, ठीक है, 125 का गैप आएगा ये। पहले एक सौ छप-, दो सौ सोलह का गैप है, फिर 125 का गैप है। सेम आगे चेक करोगे तो आपके पास गैप निकल कर आएगा ये 64 का। अगर इसको आप गौर से चेक करोगे तो ये आपका 6 का क्यूब बन रहा है, ये आपका 5 का क्यूब बन रहा है और ये आपका 4 का क्यूब है, ठीक है। तो ये नेचुरल नंबर के क्यूब है इन डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो आगे आपके पास यहाँ जो आएगा वो आएगा 27, और 27 आपके पास 3 का क्यूब होता है, 27 आपके पास 3 का क्यूब होगा। चलिए देखते हैं ये गैप कितने का है। आपने क्या करना है, 498 में से 27 को क्या करना है, माइनस करना है, सॉरी, अ, प्लस करना है। तो प्लस करने पर आपके पास आएगा 8 7 15, एक हाथ में, 9 10 11 और एक 12। तो यहाँ पर आपके पास 525 आ रहा है, तो 521 गलत है, इसकी जगह 525 आएगा। 521 गलत है, यहाँ पर 525 आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए लास्ट क्वेश्चन, और आज के सेशन का भी ये लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20। सभी लोगों ने जल्दी से ट्राई करना है और बताना है इसका सही आंसर क्या आएगा। सभी लोगों ने ट्राई करना है जल्दी से और बताना है इसका सही आंसर क्या आएगा। ऑप्शन आपके सामने गिवन है।
चलिए देखते हैं सीरीज क्या दे के रखी है। सीरीज आपकी है one four twenty five two fifty six three one two five four six six five six and eight two three five four three. Series एकदम से बढ़ रही है, मतलब किसी ना किसी का स्क्वायर या किसी ना किसी का क्यूब हो रहा है, तो आपने इसको ढंग से ट्राई करना है और देखना है इसका सही आंसर क्या है। चलिए देखते हैं, चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या है, क्या लॉजिक लग रहा है सीरीज में। ठीक है, ठीक है, वन को लिख सकते हैं वन का स्क्वायर, वन वन का स्क्वायर आ गया, ये आपके पास टू का स्क्वायर है। पच्चीस यहाँ पर गलत हो सकता है। टू फिफ्टी सिक्स को हम लिख सकते हैं यहाँ पर फोर का स्क्वायर, फोर की पावर फोर, क्योंकि फोर की पावर फोर करेंगे टू फिफ्टी सिक्स आएगा। तीन हजार एक सौ पच्चीस को लिख सकते हैं हम पाँच की पावर पाँच। यहाँ पर ना आपका वन की पावर वन आएगा तो बेस्ट रहेगा। ठीक है, फिर वन की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री करेंगे तो सत्ताईस आएगा। सीरीज यहीं से आपकी क्लियर हो गई। पच्चीस की जगह आपका सत्ताईस आना था। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा यहाँ पर गलत ऑप्शन ही इसमें गलत डाल दिए हैं। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर गलत आ गए हैं, यहाँ पर पच्चीस गलत है, पच्चीस की जगह आपका सत्ताईस आना है, पच्चीस की जगह आपका सत्ताईस आना था, यहाँ पर ऑप्शन में मिस्टेक आ गई है। इस ऑप्शन की जगह आपने पच्चीस लिख लेना है, पच्चीस लिख लेना है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो वो गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आज के सेशन में आपके लिए मैं इतने ही क्वेश्चन लेके आया था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।